कल वर्ल्ड कप में बांग्लादेश के खिलाफ भारत का एक मैच है और जो दर्शक हैं वो मान रहे हैं कि भारत के लिए ये एक प्रैक्टिस मैच जैसा होगा, लेकिन जो पुराने भारतीय क्रिकेट के प्रशंसक हैं उनको याद आता होगा बांग्लादेश का एक मैच। जब मैच बीतता है तो जो भी भारत के स्टार खिलाड़ी थे, सचिन हो, सहवाग हो, गांगुली हो, धोनी हो, सबके पुतले फूंके जाते हैं, तस्वीरों को गधे पर बिठाकर घुमाया जाता है, घर पे पत्थर चलता है। इसके अलावा जब खिलाड़ी वर्ल्ड कप से बाहर होकर वापस लौटते हैं तो एकदम से लगता है कि जैसे वाई श्रेणी, जेड श्रेणी की सिक्योरिटी दी गई है और पूरे सिक्योरिटी में घर पर छोड़ा जाता है। सभी खिलाड़ियों के घर पे पुलिस तैनात थी और वो मैच जिसने धोनी को कप्तान बना दिया, धोनी जो अभी नए नए खेलने आए थे, इस मैच में भी जीरो पे आउट हो गए थे और इस मैच का देन है इतने तौहीनी के बाद भी उनको कप्तानी का एक अहम रोल मिलता है। और इसके बाद जो उन्होंने किया, लगातार उन्होंने जो तीन आईसीसी ट्रॉफीज थी वो जीत ली थी। और इस मैच की पूरी कहानी क्या है, कैसे धोनी कप्तान बन गए और इस मैच में क्या कुछ हुआ था, विस्तार से पूरी कहानी आपको वीडियो में आगे बताएंगे। और उससे पहले नमस्कार, जनता जंक्शन देख रहे हैं आप और मैं हूं सन्नी मिश्रा। कैमरे के पीछे हमारे साथी विशाल खड़े हैं। 17 मार्च 2007, 2007 का 50 ओवर का एक दिवसीय वर्ल्ड कप चल रहा था और भारत का पहला मैच और इस पूरे सीरीज का वर्ल्ड कप का आठवां मैच था। वेस्ट इंडीज में ये मैच हो रहा था, ये वर्ल्ड कप हो रहा था और 17 मार्च 2007 को वेस्ट इंडीज का जो पोर्ट ऑफ स्पेन ऐतिहासिक मैदान है, यहाँ पे ये मैच होता है। अब मैच से पहले जैसा कयास लग रहा था कि बांग्लादेश भारत के सामने क्या ही टिक पाएगी, प्रैक्टिस मैच जैसा होगा, आसानी से भारत जीत जाएगी। लेकिन जैसे मैच शुरू होता है उसके बाद जो भारत के कप्तान थे राहुल द्रविड़ और उस समय के कोच ग्रेग चैपल, जिन पे भारत टीम को एकदम से गर्त में डाल देने का आरोप लगते रहता है, इन लोगों की जो स्ट्रेटजी थी ये किसी को समझ में नहीं आ रही थी। मैच का जब टॉस होता है तो वहां पर सबसे पहले जो राहुल द्रविड़ थे वो टॉस जीतते हैं और बैटिंग ले लेते हैं। यहीं से भारत की किरकिरी शुरू होती है। सब लोगों का मानना था, जो क्रिकेट एक्सपर्ट थे उनका मानना था कि टॉस जीतकर बॉलिंग करनी चाहिए थी, लेकिन वो बैटिंग लेते हैं। इसके बाद फिर एक अनोखा मामला होता है, जो ओपनर होते थे तब के सचिन तेंदुलकर और सहवाग, उनके बजाय यहाँ पे गांगुली और सहवाग को भेज दिया जाता है और सचिन को ओपनिंग करने के बदले बैठाकर उनको चार नंबर के स्थान के लिए रखा जाता है। पारी शुरू होती है और उसके बाद मात्र अभी छह रन बने थे, तब तक वीरेंद्र सहवाग को मशरफे मुर्तुजा आउट कर देते हैं, जो अपने करियर में बेहद एवरेज बॉलर रहे हैं और वो क्लीन बोल्ड करते हैं सहवाग को। इसके बाद रॉबिन उथप्पा को भेजा जाता है, जबकि सचिन बैठे हुए थे, उनको नहीं भेजा जाता। रॉबिन उथप्पा आते हैं और कब आते हैं कब चले जाते हैं पता नहीं चलता। फिर नंबर चार पर ओपनिंग कराने के बदले सचिन तेंदुलकर को चार पर भेजा जाता है, वो आते हैं मात्र सात रन बनाकर चले जाते हैं।
इसके बाद कप्तान राहुल द्रविड़ आते हैं, जो इस मैच में अपने फैसलों के लिए काफ़ी क्रिटिसाइज हो रहे थे। हालांकि वो बल्लेबाजी अच्छी करते थे तो उनसे काफ़ी उम्मीदें थी। वो भी आते हैं, मात्र चौदह रन बनाकर चले जाते हैं। इसके बाद गांगुली और युवराज में एक छोटी साझेदारी होती है, पचासी रन वो लोग जोड़ते हैं, थोड़ी सी उम्मीद बनती है, फिर उसके बाद विकेट गिरता है। और उसके बाद जो पहला वर्ल्ड कप अपना खेल रहे थे एम एस धोनी, उनकी बल्लेबाजी करने की बारी आती है। काफ़ी नाम हो चुका था तब तक कि अच्छा खेलते हैं, लेकिन वो आते हैं और जीरो पर बिना खाता खोले वापस लौट जाते हैं। भारत की पूरी टीम एक सौ इक्यानवे रन बनाकर ढेर हो जाती है। इसके बाद जैसा कि उम्मीद था कि बांग्लादेश हरा देगी भारत को, वही हुआ। भारत ने अपने इस टारगेट को डिफेंड करने में कोई अपने तरफ से खास चीज़ दिखी नहीं। कभी भी भारत इस मैच में रही नहीं। शुरुआत ही इतनी आतिशी हुई बांग्लादेश की तरफ से कि उन्होंने बांग्लादेश की तरफ से तीन फिफ्टी लगी, बांग्लादेश पाँच विकेट से ये मैच जीत जाता है। तमीम इकबाल, मुशफ़िकुर रहीम और शकीब अल हसन तीन लोग अर्धशतक मारकर आसानी से मैच को बचा ले जाते हैं। इसके बाद जो भारतीय फैंस का रिएक्शन था वो क्रिकेट इतिहास में अपने आप में काफ़ी अनोखा है। ऐसे भारत के साथ बहुत कम हुआ है। भारतीय के जितने खिलाड़ी थे, सचिन तेंदुलकर जिनके लिए टीवी बंद होता था, उनके घर पे लगातार पत्थर चलता है, मोबिल फेंके जाते हैं, इन खिलाड़ियों की अर्थी निकाली जाती है। और ऐसा केवल सचिन के साथ नहीं बल्कि उस समय के जितने स्टार खिलाड़ी थे, वो गांगुली हों, द्रविड़ हों, धोनी हों, युवराज सिंह हों, तमाम लोगों के घर पे यही हो रहा था। पुतले जलाए जा रहे थे हर तरफ, इन लोगों की तस्वीरें डालकर अर्थी निकाली जा रही थी, तस्वीरों को गधे पर बैठा के पूरा तरफ घुमाया जा रहा था। और जो खिलाड़ियों के घर थे वहाँ पे मजबूरी में जो वहाँ का प्रशासन था उनको पुलिस तैनात करना पड़ा। एक खबर ऐसी सुनने को आई थी कि सचिन तेंदुलकर का मुंबई में कोई शोरूम था जिसको बुरी तरीके से एकदम तोड़ फोड़ कर रख दिया गया था। युवराज के घर पे मोबिल फेंका गया था जिसको लेकर उनकी मां ने शिकायत की थी। और तमाम तरीके का कांड होता है। भारत इसके बाद एक मैच और श्रीलंका से खेलती है, हार जाती है और बीच में एक मैच मात्र बरमूडा से जीतती है और वर्ल्ड कप से बाहर हो जाती है। भारतीय टीम जब वापस आती है तो पूरे एयरपोर्ट को लगा जैसे बंकर बना दिया गया हो, हर तरफ सिक्योरिटी गार्ड लगे रहते हैं और भारतीय टीम के एक एक खिलाड़ी को कई कई पुलिस वालों के बीच में रखकर उनके घर पे भेजा जाता है और कई महीनों तक उनके घर के बाहर ऐसे ही सिक्योरिटी तैनात थी। यहाँ तक तो सब कुछ ऐसे चलता है कि भारत की टीम एकदम से गर्त में है, बर्बाद हो चुकी है, ग्रेग चैपल ने टीम को बर्बाद कर दिया। लेकिन यहीं पे धोनी के लिए एक गजब का मौका दिख रहा था। जो राहुल द्रविड़ थे, कप्तानी का जो उनके ऊपर प्रति उम्मीद था कि ये कप्तानी संभाल लेंगे गांगुली के बाद, वो चीज़ लोगों को दिखना बंद हो गया था, उनसे उम्मीद ही समाप्त हो चुकी थी और यहीं पे धोनी के लिए एक मौका दिखता है। इसके साथ साथ धोनी का भाग्य भी खूब साथ देता है। तुरंत क्रिकेट का सबसे छोटा फॉर्मेट आता है, वहाँ पे टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की बात आती है और मैच वो वर्ल्ड कप से पहले ही सचिन ये तमाम खिलाड़ी हाथ खड़े कर देते हैं कि ये हमारे बस की बात नहीं है, हम लोग इस छोटे फॉर्मेट में नहीं खेलेंगे। और उसके बाद धोनी को कप्तानी के लिए चुना जाता है, धोनी को कप्तानी में मौका मिलता है और इसके बाद से धोनी ने जो किया कप्तानी में, जो उन्होंने पैरामीटर सेट कर दिया, जिस तरीके से तीनों के तीनों जो आईसीसी ट्रॉफियाँ होती है वो उन्होंने जीत ली। और इसके बाद धोनी को यही ये मैच था जिसमें जीरो पर आउट होकर उनके घर पे मोबिल फेंका गया था, पत्थर फेंका गया था और उसके बाद से यही मैच उनको एक ऐसा कप्तान बना देता है जो भारतीय इतिहास में क्या विश्व इतिहास में जब भी कप्तानी की बात होगी तो धोनी का नाम सबसे पहले आएगा।
बाकी आप ये कहानी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया बताइएगा। Janta Junction देख रहे थे आप, बहुत बहुत धन्यवाद।